सोचें। रोगों से समस्त मानसिक संबंध समाप्त करने हेतु आपको स्वास्थ्य के साथ मानसिक संबंधों में प्रवेश करना होगा। प्रक्रिया सकारात्मक हो, नकारात्मक नहीं मानने की हो, अस्वीकार करने की नहीं। आपको रोग को अस्वीकार करने की अपेक्षा स्वास्थ्य प्राप्त करने का महत्वपूर्ण कार्य करना है। केवल रोग को अस्वीकार करने मात्र से उद्देश्य की प्राप्ति नहीं होती। ये केवल इतनी सहायता कर सकता है कि मन रूपी घर को शैतान से मुक्त करा सकता है, अन्यथा इसे भी निकृष्ट रोग हो सकते हैं। जब आप पूर्ण रूप से स्वास्थ्य से मानसिक तारतम्य स्थापित कर लें, तब आवश्यक रूप से रोग से आपको अपने सारे संबंध तोड़ने ही होंगे। अतः स्वस्थ रहने के विज्ञान में प्रथम चरण है स्वास्थ्य के साथ संपूर्ण वैचारिक संबंधों में प्रवेश करना। इसका सर्वोत्तम तरीका यह है कि आप अपने मन में स्वयं की स्वस्थ छवि को उभारें, ये कल्पना करते हुए कि आपका शरीर पूर्णतः ऊर्जावान और स्वस्थ है, तथा इस छवि का चिंतन करते हुए कुछ समय व्यतीत करें, जिससे ये आपका अभ्यस्त विचार बन जाए। ये कार्य उतना भी सरल नहीं है जितना कि प्रतीत होता है। इसके लिए लंबे समय तक किए गए ध्यान के अभ्यास की आवश्यकता है और फिर हर व्यक्ति में इस प्रकार स्वयं की मानसिक छवि को उभारने की विशेषज्ञता नहीं होती। अमीर होने के विज्ञान में यह अपेक्षाकृत पर्याप्त आसान है कि व्यक्ति उन वस्तुओं की छवि उभार दे जिनकी उसे आवश्यकता है, क्योंकि वो वस्तुएँ या उनके प्रतिरूप देखे एवं पहचाने हुए होते हैं। अतः उनकी छवि हम अपनी स्मृति की सहायता से सरलता से धारण कर सकते हैं। किंतु यदि हमने अपने आप को कभी परिष्कृत शरीर में देखा ही ना हो तो उसकी स्पष्ट मानसिक छवि बनाना कठिन होता है। बहरहाल आवश्यक ये नहीं कि आप वो मानसिक छवि धारण करें जैसा कि आप होना चाहते हैं। आवश्यक ये है कि आप परिष्कृत स्वास्थ्य का विचार धारण करें और उससे अपना संबंध स्थापित करें। स्वास्थ्य का ये विचार किसी वस्तु विशेष की मानसिक छवि नहीं है, ये स्वास्थ्य की एक समझ है तथा अपने साथ शरीर के हर भाग एवं अवयव के सुचारू संचालन का विचार लेकर चलती है। आप स्वयं की समुचित छवि देखने का प्रयास कर सकते हैं, इससे सहायता मिलेगी और आपको चाहिए कि आप स्वयं के ऐसा होने का विचार करें कि आप पूर्ण ऊर्जावान एवं स्वस्थ व्यक्ति की तरह सारे कार्य कर रहे हैं। आप अपनी उस छवि की कल्पना करें जिसमें आप सतर्कतापूर्वक तेज कदमों से सड़क पर चल रहे हैं। कल्पना कीजिए एक ऐसी छवि की जो बिना थके अतिरिक्त ऊर्जा से दैनिक कार्यों को संपन्न कर रही हो। आप अपने मन में उस छवि का निर्माण कर सकते हैं कि एक स्वस्थ एवं ऊर्जावान व्यक्ति किस प्रकार अपने कार्यों का संपादन करेगा और इस प्रकार उन सब कार्यों को करने में स्वयं को केंद्रीय पात्र के रूप में रखें। रोगी एवं निर्बल व्यक्तियों के कार्य संपादन के तरीकों पर कभी विचार ना करें। सदैव ऊर्जावान व्यक्तियों और उनके द्वारा संपादित कार्यों के तरीकों पर ही विचार करें। अपने रिक्त समय को ऊर्जावान तरीकों के बारे में विचार करते हुए व्यतीत करें, जब तक कि आपको इसकी अच्छी समझ ना हो जाए।
और स्वयं को इस संदर्भ में रखकर विचार करें। स्वास्थ्य की समस्या होने से मेरा तात्पर्य यही है। शरीर का हर अंग सुचारू रूप से कार्य करे। ये सुनिश्चित करने के लिए आपको शरीर विज्ञान का अध्ययन करने की आवश्यकता नहीं है, जिससे कि आप अंग प्रत्यंग की छवि निर्मित कर सकें तथा स्वयं को उससे जोड़ सकें। उसे अपने यकृत, वृक्क, आमाशय या हृदय से अलग अलग व्यवहार की आवश्यकता नहीं है। मनुष्य के लिए स्वास्थ्य का सिद्धांत केवल एक ही होता है, जिसका उसके जीवन की समस्त क्रियाओं पर नियंत्रण होता है तथा इस सिद्धांत से ऊपर समग्र स्वास्थ्य का विचार प्रत्येक अंग तक अपनी पहुंच बना लेता है। किसी व्यक्ति का यकृत किसी यकृत सिद्धांत से, आमाशय किसी पाचन सिद्धांत या विचार से अथवा अन्य कोई अंग किसी अन्य सिद्धांत या विचार से नियंत्रित नहीं होते। स्वास्थ्य का सिद्धांत एक ही है। शरीर विज्ञान में जितना कम विस्तार से आप जाएंगे, आपके लिए उतना ही अच्छा होगा। विज्ञान में हमारा ज्ञान बहुत अपूर्ण है तथा हमें अपूर्ण विचार की ओर ले जाता है। अपूर्ण विचार अनुचित क्रियाओं के कारण होते हैं, यही रोग है। मैं आपको विस्तार से समझाता हूं। कुछ समय पूर्व तक शरीर विज्ञान ने भोजन के बिना मनुष्य की सहन शक्ति की अधिकतम समय सीमा 10 दिन निर्धारित की थी। ये माना गया कि अपवाद स्वरूप कुछ प्रकरणों में ही मनुष्य इससे अधिक जीवित रह सकता है। अतः ये बात सर्वव्याप्त हो गई कि भोजन से वंचित व्यक्ति पांच से दस दिनों के भीतर ही काल के गाल में समा जाता है और अनेक लोग पोतभंग, दुर्घटनाओं या दुर्भिक्ष में भोजन प्राप्त न होने के कारण इस अवधि में मृत्यु को प्राप्त हो गए। किंतु 40 दिनों तक उपवास रखने वाले डॉक्टर टैनर उपवास द्वारा उपचार पर डॉक्टर डेवे तथा अन्य लोगों के लेखों के साथ साथ 40 से 60 दिनों तक उपवास रखने वाले अनेक लोगों पर किए गए शोध से ज्ञात होता है कि बिना भोजन के मनुष्य के जीवित रहने की क्षमता उससे कहीं अधिक व्यापक है, जितनी कि अभी तक मानी गई थी। उचित रूप से प्रशिक्षित कोई भी व्यक्ति 20 से 40 दिनों का उपवास रख सकता है, जिसमें उसके वजन का कुछ हिरास हो सकता है, पर।